पलटू राम ने मारी पलटी, बिहार में बदल गई सियासी तस्वीर। लोकसभा चुनाव का गेम प्लान चेंज, किसे फायदा किसे नुकसान। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। CM Nitish Kumar के NDA में वापसी के साथ ही बिहार में NDA और इंडिया गठबंधन में तस्वीर पूरी बदल गई है। Nitish Kumar के विपक्षी गठबंधन छोड़ने से पहले सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो रहा था। विपक्षी गठबंधन के लिए Muslim-Yadav समीकरण के सहारे BJP से 2024 में मुकाबला करना आसान नहीं है, इसीलिए सभी विपक्षी एकजुट होकर BJP को हराने की रणनीति पर काम कर रहे थे। लेकिन सीएम साहब के पलटी मारने के बाद सारा का सारा प्लान फेल हो गया। तो आज बात होगी सीएम के बड़े कदम से हुए बदलाव की, बात होगी लोकसभा चुनाव के गेम प्लान की, बात होगी फायदे और नुकसान की। तो चलिए शुरू करते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 से ठीक पहले बिहार में सियासी बदलाव हो गया है। विपक्षी गठबंधन इंडिया को एकजुट करने वाले JDU प्रमुख Nitish Kumar अब BJP नेतृत्व वाले NDA का हिस्सा बन चुके हैं। BJP के साथ मिलकर नीतीश ने एक बार फिर से सरकार बना ली है। BJP कोटे से सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा को डिप्टी सीएम बनाया गया है। नीतीश के सियासी पाला बदलने से बिहार की सत्ता का समीकरण ही बदल गया है। इतना ही नहीं, 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में सूबे का गेम प्लान भी बदल गया है। सियासत में कभी कोई किसी का ना दोस्त हो सकता है और ना ही दुश्मन। राजनीतिक परिस्थितियों के लिहाजे से दोस्त और दुश्मन बनते रहते हैं। करीब डेढ़ साल पहले जब Nitish Kumar ने पाला बदलकर महागठबंधन में एंट्री की थी तो उस समय BJP ने कहा था उनके लिए BJP के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो गए हैं। वहीं नीतीश ने भी कहा था कि वो मर जाएंगे लेकिन BJP के साथ नहीं जाएंगे। लेकिन वक्त और सियासी मजबूरी ने एक बार फिर से JDU और BJP को दोस्ती करने पे मजबूर कर दिया है। RJD Congress फिर से विपक्षी की भूमिका निभा रहे हैं तो BJP सरकार में भागीदार बन गई है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि लोकसभा चुनाव की सरगर्मी के बीच नीतीश के पाला बदलने से किसे नुकसान और किसे फायदा होगा। विपक्षी गठबंधन को झटका।
बिहार में बदला गठबंधन का रूप। लोकसभा चुनाव से पहले Nitish Kumar के पाला बदलने से सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही गठबंधन का स्वरूप बदल गया है। Nitish Kumar विपक्षी गठबंधन के प्रमुख चेहरों में से एक रहे। विपक्षी दलों के एक मंच पर लाने में नीतीश की अहम भूमिका रही थी। 2022 में NDA से अलग होकर विपक्षी खेमे में आने के बाद Nitish Kumar ने अलग अलग राज्यों में जाकर विपक्षी नेताओं से मुलाकात की थी। उनकी पहल पर विपक्षी गठबंधन की पहली बैठक पटना में हुई थी। ऐसे में Nitish Kumar अब जब फिर से NDA का हिस्सा बन गए हैं तो विपक्षी दल को 2024 के चुनाव से पहले बड़ा झटका लगा है। इंडिया गठबंधन बनने से BJP के खिलाफ जो एक मजबूत विपक्ष की भूमिका बनी थी, वो पूरी तरह ध्वस्त होती दिख रही है। Nitish Kumar के NDA में वापसी के साथ ही बिहार में NDA और इंडिया गठबंधन दोनों की तस्वीर बदल गई है। नीतीश के आने के साथ ही NDA गठबंधन में BJP, JDU, एलजेपी, जीतन राम मांझी की पार्टी हम और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी शामिल है। वहीं विपक्षी गठबंधन इंडिया में RJD, Congress, वामपंथी दल ही अब बचे हैं, क्योंकि JDU अब NDA का हिस्सा बना है। इस तरह बिहार में 2019 के लोकसभा चुनाव की तर्ज पर ही गठबंधन वाली स्थिति दिख रही है। लेकिन एक फर्क यह है कि कुशवाहा और मांझी पिछले चुनाव में गठबंधन के साथ थे, लेकिन अब NDA के साथ हैं। BJP के नेतृत्व वाला NDA इस बार कड़े कुनबे के साथ मैदान में उतरेगा। लोकसभा का गेम प्लान चेंज, बदलेगा सीट शेयरिंग का फॉर्मूला। Nitish Kumar के NDA में शामिल होने से लोकसभा चुनाव में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला विपक्षी गठबंधन और NDA दोनों में बदल गया है। बिहार में 40 लोकसभा सीटें हैं। NDA में पहले BJP, एलजेपी, हम और कुशवाहा की पार्टी के बीच सीट बटी थी, लेकिन अब नीतीश के हिस्सा बन जाने के बाद JDU भी एक बड़ी भूमिका में होगा। 2019 के लोकसभा चुनाव में BJP, JDU, एलजेपी मिलकर लड़ी थी, जिसमें BJP 17, JDU 17 और एलजेपी 6 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। JDU बराबर सीटों पर चुनाव लड़ी थी। नीतीश के NDA में आने से पहले तक बिहार में BJP कम से कम 30 सीटों पर चुनाव लड़ने की प्लानिंग कर रही थी, लेकिन 2024 में दोनों पार्टियों के बीच फिर से बराबर बराबर सीटों का फॉर्मूला बन सकता है। इसके अलावा मांझी, कुशवाहा, चिराग की एलजेपी और पशुपति पारस की पार्टी को भी सीटें देनी होगी। वहीं इंडिया गठबंधन की बात की जाए तो Nitish Kumar के विपक्षी गठबंधन छोड़ने से पहले सीट शेयरिंग का फॉर्मूला बन रहा था, उसमें RJD और JDU के बीच बराबर सीटें लड़ने की प्लानिंग थी। इस तरह 17-17 सीटों पर चुनाव लड़ने की सहमति बन रही थी और Congress 4 से 5 सीटें मिलने का अनुमान था और लेफ्ट को 2 सीटें ही दी जा रही थी। JDU के अलग होने के बाद विपक्षी गठबंधन में Congress और लेफ्ट को पहले से ज्यादा सीटें मिलने की संभावनाएं दिख रही हैं। बिहार में लेफ्ट 4 से 5 सीटें मांग रहा है तो Congress 8 से 10 सीटों की डिमांड कर रही है। ऐसे में RJD अपने सहयोगी Congress और लेफ्ट को भले ही उनकी मांग के मुताबिक सीटें ना दे, लेकिन उन्हें पहले से ज्यादा सीटें मिल सकती हैं।
पलटी मारने का क्या होगा अंजाम, किसे फायदा किसे नुकसान? CM Nitish Kumar के विपक्षी गठबंधन में रहते हुए BJP के लिए बिहार की लड़ाई काफी मुश्किलों भरी लग रही थी। क्यों? क्योंकि 2015 के विधानसभा चुनाव में इसी तरह की स्थिति बनी थी, जिसमें महागठबंधन भारी पड़ा था। इसके पिछली वजह बिहार का जातीय समीकरण और जातीय आधार पर होने वाली वोटिंग पैटर्न है। कहा जा रहा है कि बिहार में BJP के आंतरिक सर्वे में लोकसभा चुनाव को लेकर अच्छा फीडबैक नहीं मिल रहा था। बिहार में JDU, RJD और Congress का इंडिया गठबंधन मजबूत नजर आ रहा था, लेकिन नीतीश के पाला बदलने के बाद सियासी तस्वीर ही बदल गई है। Nitish Kumar को अपने पाले में करने से BJP को सबसे ज्यादा फायदा तो ये होता दिख रहा है, क्योंकि JDU तीसरी ताकत बिहार में बनी है। लोकसभा चुनाव से कुछ महीने पहले बिहार में हुए उलटफेर से इंडिया गठबंधन को जवाब देते नहीं बन पा रहा है। BJP के इस तर्क को भी बल मिलता है कि विपक्षी गुट एक अस्थिर गठबंधन है। BJP को अब इसको चुनाव में ये कहते हुए भुनाने की कोशिश करेगी कि इंडिया गठबंधन में दल आपस में ही लड़ते रहते हैं और देश के लिए ठीक नहीं होगा। 2019 में राज्य की 40 सीटों में उनतालीस सीटों पर NDA ने जीत हासिल की थी। अब नीतीश के दोबारा NDA में आने पर BJP उस प्रदर्शन को दोहराने या उससे बेहतर करने की कोशिश करेगी। वहीं 2024 के लोकसभा चुनाव में Nitish Kumar के NDA के साथ मिलकर चुनाव लड़ने पर विपक्षी दलों के लिए बड़ा झटका ही नहीं बल्कि सियासी चुनौती भी होगा। विपक्षी गठबंधन के लिए Muslim-Yadav समीकरण के सहारे BJP से 2024 में मुकाबला करना आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि BJP का टारगेट 50% प्लस वोट का है। यादव और मुस्लिम मिलाकर 35% के करीब ही वोट होता है। इसी समीकरण के बदौलत 2019 में RJD और Congress ने BJP से मुकाबला किया था, लेकिन सफल नहीं रहे। Congress महज एक सीट मुस्लिम बहुल किशनगंज ही जीत सकी थी, जबकि RJD का खाता भी नहीं खुला था। हालांकि 2020 के विधानसभा चुनाव के सियासी समीकरण बदले हैं, लेकिन BJP एक बड़े गठबंधन के साथ मजबूत राजनीतिक समीकरण भी बनाए रखे हैं। ऐसे में विपक्षी गठबंधन के लिए NDA से बिहार में मुकाबला करना आसान नहीं होने वाला है। CM Nitish ने बदला दल, दलों के बदले जातीय समीकरण। बिहार में Nitish Kumar के पाला बदलने के चलते गठबंधन के जातीय समीकरण भी बदल गए हैं। BJP सवर्ण वोटों बैंक के साथ दलित, ओबीसी और अति पिछड़ा समीकरण के साथ चुनावी मैदान में उतरेगी। वहीं महागठबंधन अब Muslim-Yadav के साथ दलित सवर्ण समीकरण के साथ चुनावी रण में नजर आएगी। नीतीश के BJP के साथ जाने के चलते मुस्लिम वोट बैंक उनके छिटक सकता है, लेकिन अति पिछड़ा वोट बैंक का सियासी लाभ मिल सकता है। बिहार में अचानक हुए सियासी उलटफेर के बाद सबसे बड़ा झटका उपेंद्र कुशवाहा को लग सकता है। अब Nitish Kumar के NDA में आने के बाद छोटे दलों का बहुत सियासी स्पेस नहीं बचा है। ऐसे में उन्हें NDA में कितनी हिस्सेदारी मिलेगी, इस पर अभी कुछ कहा नहीं जा सकता।
स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।